नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि जॉब छोड़ने के बाद में हमें अपने PF अकाउंट में डेट ऑफ EXIT को अपडेट करना पड़ता है। डेट ऑफ EXIT यानी कि जिस तारीख को हम अपनी जॉब से रिजाइन देते हैं, जिस तारीख को हम अपनी जॉब छोड़ते हैं, उस तारीख को डेट ऑफ EXIT कहते हैं। और इसी डेट ऑफ EXIT को हमें जॉब छोड़ने के बाद में अपने PF अकाउंट में अपडेट करना पड़ता है। लेकिन क्या आपने कभी ये ध्यान दिया है कि PF अकाउंट में डेट ऑफ EXIT अपडेट करते समय एक और ऑप्शन हमें दिखाई देता है रीजन ऑफ EXIT का, और PF अकाउंट में डेट ऑफ EXIT अपडेट करने के बाद हमें EXIT reason को भी PF अकाउंट में अपडेट करना पड़ता है। अब यहाँ पर कुछ PF मेंबर्स के मन में ये सवाल होते हैं कि ये pf exit reason क्या होता है और क्या इस EXIT reason को PF अकाउंट में अपडेट करना जरूरी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको pf exit reason के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं और आज के इस वीडियो को देखने के बाद में pf exit reason से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं कि रीजन ऑफ EXIT का मतलब क्या है। तो रीजन ऑफ EXIT का मतलब होता है जॉब से रिजाइन देने का कारण, यानी कि आपने किस कारण से अपनी जॉब से रिजाइन दिया है। मान लीजिए कि आप अभी कहीं जॉब कर रहे हैं, लेकिन आपको एक नई जॉब मिल चुकी है जिसे आप ज्वाइन करना चाहते हैं। इसके लिए आपको अपनी पुरानी जॉब से रिजाइन देना होगा। तो अब यहाँ आपके जॉब छोड़ने का जो कारण होगा वो होगा शॉर्ट सर्विस, यानी कि आपने कुछ समय के लिए एक जगह जॉब की है, उसके बाद उस जॉब से रिजाइन दिया है। और जॉब छोड़ने के इसी कारण को EXIT reason कहते हैं। इसी EXIT reason को जॉब छोड़ने के बाद में हमें अपने PF अकाउंट में अपडेट करना पड़ता है। PF अकाउंट में कई सारे EXIT reason अवेलेबल है, तो आप जिस भी कारण से अपनी जॉब से रिजाइन देंगे उस कारण को आप सिलेक्ट करके अपने PF अकाउंट में EXIT reason को अपडेट कर सकते हैं। PF अकाउंट में EXIT reason को आप ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं, यानी कि जब आप अपने PF अकाउंट में डेट ऑफ EXIT को अपडेट करेंगे तभी आपको अपने PF अकाउंट में EXIT reason को भी अपडेट कर देना है। अगर बात की जाए कि PF अकाउंट में EXIT reason को अपडेट करना क्यों जरूरी है, तो देखिए PF अकाउंट में EXIT reason को अपडेट करना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जॉब छोड़ने के बाद हम अपने PF अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन जॉब छोड़ने के बाद में PF अकाउंट का पूरा पैसा निकालने से पहले हमें अपने PF अकाउंट में डेट ऑफ EXIT और EXIT reason इन दोनों को ही अपडेट करना पड़ता है। जब तक हमारे PF अकाउंट में डेट ऑफ EXIT और EXIT reason अपडेट नहीं होते हैं तब तक हम PF का पूरा पैसा निकालने के लिए फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं कर पाएंगे। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि PF अकाउंट में EXIT reason गलत अपडेट हो जाता है, तो अब आपको यहाँ पर परेशानी हो सकती है, क्योंकि अगर आपके PF अकाउंट में EXIT reason गलत अपडेट होता है तब आप PF का पैसा निकालने के लिए जो ऑनलाइन क्लेम करेंगे वो क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा और आप PF का पैसा नहीं निकाल पाएंगे। इसके लिए फिर आपको अपने PF अकाउंट में EXIT reason को सही करवाना पड़ेगा, तभी आपका क्लेम सेटल होगा।
लेकिन PF अकाउंट में EXIT REASON को अपडेट करना जितना आसान होता है उतना आसान नहीं होता है PF अकाउंट में गलत अपडेट हुए EXIT REASON को सही करवाना, क्योंकि इसके लिए आपको ऑफलाइन जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को भरकर अपने रीजनल PF ऑफिस में जमा करवाना पड़ता है। PF अकाउंट में गलत अपडेट हुए EXIT REASON को किस तरह से सही करवाते हैं, उसकी प्रोसेस क्या है, उसके बारे में मैंने एक कंप्लीट video ऑलरेडी बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। उस वीडियो में बताई गई प्रोसेस को फॉलो करके आप अपने PF अकाउंट में गलत अपडेट हुए EXIT REASON को सही करवा पाएंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब आपके PF अकाउंट में EXIT REASON को आप सही करवा लेंगे तब आप दोबारा से PF क्लेम कर सकते हैं। अब आपका क्लेम सेटल हो जाएगा। दोस्तों ये थी जानकारी PF अकाउंट में अपडेट होने वाले EXIT REASON के बारे में। उम्मीद करता हूं दोस्तों EXIT REASON से जुड़ी सभी बातें मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। video अगर आपको पसंद आया हो तो like जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।